अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम Dilawar Hussain है और आप मुझे देख रहे हैं मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के थ्रू। आज हम बेसिकली जिस मौजू के ऊपर बात करने जा रहे हैं, आपको पता है कि हमारी एक सीरीज चल रही है जिसके अंदर मैं मुख्तलिफ बिजनेसेस को लेकर उनकी MarketingStrategies को आपके साथ शेयर करता हूँ। आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आप इस बिजनेस को कहाँ पर, किस प्लेटफॉर्म के ऊपर इसकी मार्केटिंग कर सकते हैं, क्या क्या टूल्स हो सकते हैं, किस तरीके से आप इसको मार्केट कर सकते हैं। आज जो हमने बिजनेस डिसाइड किया है वो रेस्टोरेंट का है। आपको पता है कि पूरी दुनिया में, पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया के अंदर रेस्टोरेंट्स का बिजनेस क्या ऐसा बिजनेस है, शुरू शुरू में तो ये आपको तंग करता है, बहुत ही ज़्यादा परेशानियां आपके लिए पैदा कर देता है, लेकिन जब ये चल जाता है तो फिर ये पीछे मुड़कर देखना तो आपको मौका देता है और ना ही ये खुद पीछे मुड़कर देखता है। इसको चलाने के लिए जिन जिन टूल्स की हेल्प ली है बड़े बड़े ब्रांड्स ने, बड़े बड़े फूड चेन्स ने, जिसमें मैकडॉनल्ड है, सबवे है, पिज्जा हट है, के एफ सी है, ये सब बड़ी बड़ी फूड चेन्स ने जिस जिस MarketingStrategies को अपने अपने बिजनेस के अंदर इंप्लीमेंट करके अपने बिजनेस को यहां तक पहुंचाया है। लो कॉस्ट MarketingStrategies भी और हाई पेड MarketingStrategies भी, ये सब कुछ आज इस वीडियो में कवर करेंगे। आपको बताऊंगा कि क्या आप भी अपने रेस्टोरेंट्स को इंटरनेशनल लेवल तक एक्सपैंड कर सकते हैं। हमारे यहाँ पर एक लोकल बेकरी है और बेकरी में बहुत top of the line product बनाए जाते हैं, बहुत ही बेहतरीन किस्म की मठियाइयाँ बनाई जाती हैं, स्वीट्स बनाए जाते हैं, बट उन्होंने बाहर बड़ा सारा बोर्ड लगाया हुआ है कि हमारी कोई और दूसरी ब्रांच नहीं है। इस बात का आप अंदाजा लगा लें कि आपकी दूसरी ब्रांच क्यों नहीं है। इसका कोई जवाब है कि आपका कोई दूसरी ब्रांच क्यों नहीं है, अभी तक आप दूसरी ब्रांच क्यों नहीं बना पाए। कल इंशाल्लाह इसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊंगा कि आप ब्रांच सिस्टम यानी आउटलेट आप किस तरीके से, आप डिस्ट्रीब्यूटर्स को आप किस तरीके से हायर कर सकते हैं, आप अपना चैनल किस तरीके से डेवलप कर सकते हैं, क्या क्या आपको प्रिकॉशंस लेनी चाहिए, क्या आपको करना चाहिए, क्या आपको नहीं करना चाहिए, इसके ऊपर भी इंशाल्लाह कल वीडियो आपको मिल जाएगी। बट आज हम अपनी रेस्टोरेंट्स को डिस्कस करेंगे कि अपने रेस्टोरेंट्स के अंदर हम किस तरीके से मार्केटिंग करें, हमारा जो रेस्टोरेंट है, जो पहली ब्रांच है वो भी ज़ीरो से हीरो बने और उसके बाद जो नेक्स्ट लेवल पर हम अपनी ब्रांचेस को आगे डिस्ट्रीब्यूट करें, डिस्ट्रीब्यूटर्स को हायर करें, अपने साथ जोड़े लोगों को, तो वो भी इस बिजनेस के साथ मुस्तफ़ीद हो और अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर। तो सबसे पहले जो मार्केटिंग स्ट्रेटजी आती है वो नो डाउट आपको अपनी सोशल मीडिया प्रेजेंस जो है वो स्ट्रॉन्ग बनानी पड़ती है। फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, टिकटॉक हो, उसके ऊपर आप अपने रेस्टोरेंट के डेली बेसिस के ऊपर छोटे छोटे क्लिप्स बनाकर अपने जो कस्टमर्स को आप सर्विस दे रहे हैं उनके रिव्यूज लेकर अपने फेसबुक, इंस्टाग्राम और टिकटॉक पेज के ऊपर उनको अपलोड करते रहें। आपकी सोशल मीडिया प्रेजेंस जो है वो इतनी स्ट्रांग होनी चाहिए कि आपके चार या पाँच किलोमीटर्स के अंदर अंदर लोग जब भी रेस्टोरेंट को सर्च करें तो वो आपके रेस्टोरेंट को टॉप ऑफ the line पाएं। अब मैं आपको फेसबुक, इंस्टाग्राम और टिकटॉक का एल्गोरिथम समझाता हूं कि डेली बेसिस के ऊपर पोस्टिंग जो है वो आपको किस तरीके से फायदेमंद साबित होती है। अगर आप डेली बेसिस के ऊपर अपने रेस्टोरेंट पेज के ऊपर पोस्टिंग करते रहते हैं तो जब भी कोई बंदा आपके चार या पाँच किलो डायमीटर्स के अंदर वो सर्च करता है कि मेरे नियरेस्ट होटल कहाँ है, रेस्टोरेंट कहाँ है, तो उसको वो रेस्टोरेंट शो किया जाता है जो उसकी रिसेंट पोस्ट होती है। तो आप अपने कस्टमर्स के रिव्यूज उसके ऊपर अपलोड कर सकते हैं। कोई नई डिश आपने एडिशन की है अपनी रेस्टोरेंट के ऊपर, उसकी एक छोटी सी वीडियो डेमोन्स्ट्रेशन बनाकर उसको अपने यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज और टिकटॉक के ऊपर उसको अपलोड करें। डेली बेसिस के ऊपर एक या डेढ़ मिनट का कंटेंट जो है वो अपने सोशल मीडिया पेज के ऊपर जरूर जरूर अपलोड करें। ये आपकी जो सोशल मीडिया की प्रेजेंस है इसको स्ट्रॉन्ग बनाएं। उसके बाद आपके पेजेस की एसईओ है। अब ये खुद आप कर सकते हैं या किसी भी एजेंसी को हायर करवाकर अपने सोशल मीडिया पेजेस की अच्छे तरीके से उनको ऑप्टिमाइज करवाएं, उनकी अच्छे किस्म से एसईओ करवाएं कि जब भी कोई भी बंदा रेस्टोरेंट सर्च करे, आ, होटल सर्च करे, आ, कोई डिश का स्पेशली नाम सर्च करे तो वो आपकी रेस्टोरेंट के ऊपर आ जाए। यानी फेसबुक हो जाए, इंस्टाग्राम हो जाए, टिकटॉक हो, यूट्यूब हो, कोई भी सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म है, उनका एल्गोरिथम आपको रिकमेंड करे कि भाई ये ये डिश ये इनसे बेहतर कोई नहीं बना पाता। अगर आप सोशली अपीयर भी होते हैं, रोज होते हैं, अपना वीडियो कंटेंट भी अच्छे तरीके से बना रहे हैं, डाल रहे हैं, लेकिन आपके पेजेस की एसईओ नहीं है, तो आप यकीन माने कि आपके कस्टमर्स आपकी तरफ नहीं आएंगे। उसके बाद ब्रांडिंग है। ब्रांडिंग से मुराद ये होता है कि आपकी कोई यूनिक किस्म की आइडेंटिटी हो। मिसाल के तौर पर आपका जो बिल बोर्ड है, वो बिल बोर्ड जो है अगर वो आप पिज्जा की शक्ल में बना दें, उसके अंदर अपना नाम लिख दें और उसकी एक यूनिकनेस जो है वो कस्टमर्स को बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करे। अपनी ब्रांडिंग के ऊपर अच्छी खासी तवज्जो दें। उसके बाद सोशल मीडिया मार्केटिंग है। ऑब्वियसली इसमें अंदर तो कोई दौरा नहीं है। मैंने तो अक्सर ये कहा है कि पाकिस्तान के बिजनेसमैन को अक्सर अगर लोगों को पता चल जाए ना कि DigitalMarketing के अंदर कितना पोटेंशियल है, तो वो अपने बिजनेस के अंदर से पैसा निकाल कर सोशल मीडिया मार्केटिंग के ऊपर पैसा लगाना शुरू कर दें। इतना कस्टमर आप गेन कर सकते हैं कि आप बिलीव नहीं कर सकते कि अगर आप सोशल मीडिया मार्केटिंग को जेन्युइन अच्छे तरीके से करना शुरू कर दें तो आप बहुत सारे बेहतरीन पोटेंशियल कस्टमर जो है वो अक्वायर कर लेंगे। तो सोशल मीडिया में आपका जो आपके जो प्लेटफॉर्म्स हैं जहां पर आपकी टारगेट ऑडियंस है, ऑब्वियसली रेस्टोरेंट है, फेसबुक के ऊपर भी लोग बैठे हैं आपको देखने के लिए, इंस्टाग्राम के ऊपर भी लोग बैठे हैं, टिकटॉक के ऊपर भी बैठे हैं, यूट्यूब के ऊपर भी आप अपनी वीडियोस डालें, अपने, आप अपने रेस्टोरेंट को वहां पर भी प्रमोट करें। तो ये सारे के सारे जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं वहां पर अपने रेस्टोरेंट की डिशेस को बनाते हुए लोगों की रिव्यूज, लोगों की बातें, लोगों के साथ थोड़ी बहुत चिट चैट करते हुए वो वहां पर अपलोड करें। इस तरीके से आपके पेजेस की एसईओ भी होती रहेगी और साथ साथ आपको अच्छे खासे कस्टमर्स भी मिल पाएंगे। रेस्टोरेंट्स के अंदर अगर आप रेस्टोरेंट फील्ड के अंदर हैं तो ऑब्वियसली आपको बार बार कस्टमर्स चाहिए होते हैं। टेस्ट तो आपका कंसिडर होता ही होता है, लेकिन अगर आप उसके अंदर एक लॉयल्टी बाउंड बना दें, अपने कस्टमर्स के साथ उनको लॉयल्टी मेंबरशिप दे दें, लॉयल्टी कार्ड दे दें, इसके साथ क्या होगा कि जब आप अपने कस्टमर्स को लॉयल्टी कार्ड देंगे तो वो बाहर खाना खाने की बजाय उनके दिमाग में पॉइंट्स होंगे कि भाई अगर हमने चौदह सौ या पंद्रह सौ या दो हज़ार का खाना खाना है तो इसमें से मेरे पास ये कार्ड है, इसके अंदर पॉइंट गेन करूंगा और नेक्स्ट टाइम इनको मैं रिडीम करूंगा और मेरे पास अभी कुछ पॉइंट हैं भी या दो या तीन सौ की हमें वहां पर बचत हो जाएगी तो हम वहां पर खाना खाते हैं। लॉयल्टी कार्ड जो है उसके अंदर पॉइंट सिस्टम रखें, उसके अंदर इस बात को इंश्योर करें कि जो आप इस वक्त हमसे खाना खाकर जा रहे हैं, जो पॉइंट्स आपको मिलेंगे वो नेक्स्ट टाइम आप रिडीम कर सकते हैं। इस तरीके से कस्टमर्स के साथ लॉयल्टी बाउंड बनाने से भी आपका कस्टमर काफी अच्छा रिटेन होता है, उसको बार बार आने की जो तलब है वो होती रहे। उसके बाद पार्टनरशिप एंड कोलैबोरेशंस है। पार्टनरशिप से मुराद बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स अभी मौजूद हैं, जिस तरीके से ग्लूटलो है, जैज वर्ल्ड है और बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म इस वक्त मौजूद हैं जो आपके रेस्टोरेंट्स को अपने प्लेटफॉर्म्स के ऊपर, अपनी ऐप के ऊपर लिस्ट करते हैं। उसके बाद वहां पर आपसे कुछ ना कुछ परसेंटेज डिसाइड कर लेते हैं। अपने प्लेटफॉर्म के थ्रू आपको जो है वो कुछ ना कुछ आपको ऑफर करनी पड़ती है, परसेंटेज डिस्काउंट जो ऑफर होती है लाइक टेन परसेंट, ट्वेंटी परसेंट, twenty five percent, वो आप उस प्लेटफॉर्म के थ्रू उनके कस्टमर्स को ये चीज जो है पार्टनरशिप के थ्रू आप उनको ऑफर करते हैं कि भाई आप जैज वर्ल्ड या ग्लूटलो के थ्रू आए तो हम आपको twenty five percent, twenty percent जो है वो हम आपको इसके ऊपर डिस्काउंट देंगे। तो जब कस्टमर्स ये दूसरी ऐप्स को भी यूज करता है और वहां पर आपको देखता है कि आप वहां पर भी मौजूद है, इस, इस चीज से एक तो आपकी क्रेडिबिलिटी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और दूसरी जब कस्टमर उनके थ्रू आपके पास आता है और आपसे एक अच्छी खासी डिस्काउंट लेता है, हालांकि उस डिस्काउंट में आपने ऑब्वियसली हर चीज की परत निकाली हुई होती है कि कहां पर क्या मार्जिन रखना है और किस तरीके से अपने आप को चलाना है, लेकिन इसके बावजूद जब कस्टमर डिस्काउंट अवेल करता है तो फिर वो जो है वो बड़ा अच्छा फील करता है। तो उसको अच्छा फील करवाने के लिए आप पार्टनरशिप और कोलैबोरेशंस के ये जो मॉडल है इसके ऊपर भी अमल दरामद कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।